Hello friends, Aaj ham log bengali rasgulle banaenge. दूध चाहे कैसा भी हो, टोन मिल्क हो, गोल्ड मिल्क हो, फैट वाला हो, गाय का हो, कैसा भी हो, आपको रिजल्ट हमेशा ऐसा ही मिलेगा। अगर आप इन टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो आपको भी एकदम सॉफ्ट और स्पंजी रसगुल्ले मिलेंगे। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। तो मेरे पास यहाँ पर दूध है जो डेली हमारे घर पर आता है ना, वो बचा हुआ दूध है, जो इसकी मलाई थी वो मैंने उतार करके रख दी है। दूसरी भगोनी में मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। तो घर का जो भी बचा हुआ दूध है, आपके पास जो भी दूध आता है वो दूध आप ले लें। इसको अब हम गर्म करेंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे क्योंकि इसकी मलाई उतारी जा चुकी है, मलाई इसमें है नहीं तो इसके ऊपर मलाई नहीं पड़नी चाहिए। तो हम इसको धीरे धीरे चलाते रहेंगे और इसको गर्म करेंगे। दूध बॉईल हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे, एक कटोरी में दो बड़े चम्मच विनेगर ऐड करेंगे और इसी के साथ में ही दो बड़े चम्मच इसमें पानी ऐड करेंगे। तो धीरे धीरे करके हम इस मिक्सचर को अपने दूध में डालेंगे। दूध को फाड़ने के लिए हम इसका यूज़ कर रहे हैं, आप नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। दूध बॉईल हो चुका है, ये देखिए दूध में अच्छा खासा उबाल आ रहा है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे, बिल्कुल हल्का सा, लगभग एक मिनट के करीब। अब हम धीरे धीरे करके इसमें विनेगर वाला मिक्सचर ऐड करेंगे और इसको हिलाते जाएंगे बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से, क्योंकि जितना छेना सॉफ्ट बनेगा ना रसगुल्ले उतने ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। तो आपको इसके लिए पेशेंस की ज़रूरत पड़ेगी, जल्दी जल्दी से मत कीजिएगा। और हाँ, अगर आपका ये मिक्सचर ख़त्म हो जाता है तो आलस नहीं करना, विनेगर और पानी की मात्रा फिर से बराबर मात्रा में मिलानी है और उसको यूज़ करना है। डायरेक्टली इसमें विनेगर या नींबू का रस ऐड नहीं करना है। तो इस तरह से हम धीरे धीरे करके अपने दूध को फाड़ लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध फट गया है, एकदम लाइट ग्रीन कलर का पानी हमको दिखाई दे रहा है। तो अब हमें इसको ज़्यादा देर तक नहीं रखना है और हम इसको एक छलनी में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर ज़्यादा देर तक गर्म पानी में रहा तो छेना टाइट हो जाएगा। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। एक कपड़े में इसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया है और इसको स्क्वीज़ करके इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो हम निकाल देंगे। लगभग तीन से चार बार आपको स्क्वीज़ करना है इस तरीके से, ये देखिए। और इसको हम रख देंगे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए। इस तरह से कोई भी दबाव वाली चीज़ इसके ऊपर रख दें, ज़्यादा भारी चीज़ ना रखें। एक पतीले में हम डेढ़ कप शुगर ले रहे हैं। तो मेरे पास ये आधा कप वाला मेज़रमेंट का कप है, तो हम इससे तीन कप ले रहे हैं, यानी कि डेढ़ कप हमें चीनी लेनी है और इसका दुगना हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो डेढ़ कप चीनी के हिसाब से मैंने इसमें तीन कप पानी ऐड करना है।
पानी ऐड करने के बाद में अब शुगर के मेल्ट होने तक हम इसको मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को हमने लो किया हुआ है। शुगर अच्छे से मेल्ट हो गई है तो अब इस शुगर सिरप में से थोड़ी सी सिरप हम अलग से निकाल लेंगे एक बोल में। और जो बची हुई चाशनी है, अब हम इसमें लगभग पाँच से छः बड़े कप पानी और ऐड कर देंगे। तो जो चाशनी हमने बचा के रखी है ना, उसको थोड़ा सा ठंडा करके हम फ्रिज में रख देंगे अच्छे से ठंडा होने के लिए। और इस चाशनी को हम अच्छे से बॉईल करेंगे। यहाँ पर जो हमारा छेना है वो भी तैयार हो चुका है। इसमें से बिल्कुल पूरी तरह से पानी हमें नहीं निकालना है, थोड़ा सा मॉइस्चर इसमें रहना चाहिए। आप इसको कान के पास लाकर देख सकते हैं, इसको दबा करके थोड़ी अलग सी आवाज़ आएगी इसमें पानी जैसी। अब इस छेने को हम एक मिक्सर में डालेंगे क्योंकि हमें काम थोड़ा जल्दी जल्दी करना है। तो मिक्सर में डालने के बाद इसको पल्स के साथ में हमें तीन पल्स देने हैं इसमें और इसको पीस लेना है। छेना सॉफ्ट होकर तैयार हो गया है, एक थाली में इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब एक कटोरी लेंगे और उसमें हम लगभग एक बड़ा चम्मच मैदा ऐड करेंगे और उसी के साथ में ही थोड़ा सा पानी ऐड करके एकदम पतला सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। इसको एक साइड में रख देंगे और ये जो हमारा छेना है ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं, काफ़ी सॉफ्ट है ये, आप चाहे तो हाथों से भी कर सकते हैं। अब एक छोटा चम्मच इसमें हम मैदा ऐड कर रहे हैं। अगर आपका जो दूध है वो ज़्यादा फैट वाला है, यानी कि आपने फुल फैट मिल्क लिया है, तो आप थोड़ा सा इसमें मैदा ज़्यादा ऐड कर दें, लगभग एक बड़ा चम्मच कर दें। मलाई मैंने निकाल चुकी है, पुराना दूध है ये, बचा हुआ दूध है, तो मैंने एक छोटा चम्मच इसमें मैदा ऐड की है। छेने को अच्छे से सॉफ्ट करने के बाद में अब हम इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बना लेंगे। और मेरे पास में इस पतीले में वो बचा हुआ पानी है जो हमने छेना बनाने के बाद जो पानी बचता है ना, जिसको वे बोलते हैं, वो है ये। इसका भी हम यूज़ करने वाले हैं, आप देखिएगा किस तरीके से। ये छेना की एकदम सॉफ्ट बॉल हमने तैयार कर ली है, जो कि बिल्कुल भी इसमें क्रैक्स नहीं है। और इन बॉल्स को हम अपने डालेंगे इस वे के अंदर, यानी इस बचे हुए पानी के अंदर। इससे इनकी जो शेप है वो ऐसे की ऐसी रहेगी और एकदम सॉफ्ट रहेंगी, कड़क नहीं होंगी ऊपर से। सारी बॉल्स हमने डाल दी हैं। यहाँ पर हमारी चाशनी में अच्छा सा बॉईल आ रहा है। तो अब जो हमने मैदा का मिक्सचर बनाया था ना पानी के साथ में, वो मिक्सचर हम इसके अंदर डालेंगे लगभग दो से तीन बड़े चम्मच। इससे क्या होगा, इसके ऊपर एक झाग जैसा बन जाएगा, ये देखिए। और अब हम एक एक करके अपने रसगुल्ले इसके अंदर ऐड करते रहेंगे। हलवाई लोग क्या होते करते हैं कि रीठा का पानी इसमें यूज़ करते हैं, लेकिन वो चीज़ हमारे पास नहीं होती है, तो हम इस तरीके से इसके ऊपर झाग बनाएंगे। अगर इसके ऊपर झाग रहेगा रसगुल्ले के ऊपर तो हमारा rasgulla ऊपर से भी अच्छे से पक सकेगा, क्योंकि छेना की जो भी मिठाई बनती है उसको हमें छूना नहीं होता है। अगर हम छुएंगे तो उसके अंदर की जो हवा उसमें अंदर भर जाती है वो निकल जाती है और हमारे जो रसगुल्ले हैं वो छोटे हो जाते हैं बाद में, बनने के बाद में। तो इसलिए हमें इसमें ये मैदा का घोल डालना ज़रूरी है। लगभग दो मिनट के लिए हमने इनको खुले में पकाया था, खोल करके दो मिनट खोल कर पकाना है और अब ढक करके पाँच मिनट के लिए इनको हम पकने देंगे। अब इस तरह का जो ढक्कन होता है इसमें ये छेद होता है, तो इसलिए हमने ऐसा लगाया है। अगर आप थाली ढकते हैं तो साइड से थोड़ा सा उसको खोल दें।
पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि रसगुल्ले का जो साइज़ है वो किस तरह से बढ़ चुका है, लगभग दुगना हो गया है। अब हम इनको खुला करके पकाएँगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए। इनको ढकना नहीं है और अब खोल के इनको पकाएँगे। पाँच मिनट के लिए हमने, दो मिनट हमने खोल के पकाया था, पाँच मिनट ढककर पकाया है और तीन से चार मिनट अब हम इनको खोल करके पकाएँगे। हमारे जो रसगुल्ले हैं वो तैयार हो चुके हैं लगभग। आप इनको एक पानी में डाल करके देख सकते हैं। अगर rasgulla नीचे बैठ जाता है तो rasgulla पक चुका है। यहाँ पर एक बोल में मैंने थोड़ा सा आइस ले लिया है और थोड़ा सा पानी ले लिया है, यानी कि एकदम ठंडा पानी लिया है। जब हमारे रसगुल्ले पक जाएँगे तो हम क्या करेंगे, एक एक rasgulla इस तरह से उठाएँगे थोड़ी सी चाशनी के साथ में और इस बोल में ट्रांसफ़र करेंगे, ताकि इनको एकदम एक झटका सा लगेगा और इनकी जो शेप है वो ऐसी की ऐसी रहेगी। एक एक rasgulla निकालना है और चाशनी के साथ में ही लेना है। लगभग तीन से चार मिनट के लिए अब इस पानी के अंदर ही हम इनको पड़े रहने देंगे। इसके बाद में जो चाशनी हमने बनाई थी ना, स्टार्टिंग में निकाल दी थी और ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख दिया था, वो चाशनी हमने यहाँ पर ले ली है। थोड़ा सा उसमें मैंने केवड़ा एसेंस डाला है। अब हम जो रसगुल्लों को स्क्वीज करके इनका पानी पूरा निकाल करके इस चाशनी में डिप कर देंगे और लगभग चार से पाँच मिनट के लिए इसको इसमें ही डिप रहने देंगे। और यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितने ज़्यादा स्पॉन्जी और सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए, अभी सादा पानी मैंने लिया है एक दूसरे बोल में और उस पर मैंने अपने रसगुल्ले को डाला है। तो आप देखिएगा, ये देखिए पूरा रस मैं इसमें से निकाल दूँगी अच्छे से स्क्वीज़ करके। और आप देखिए फिर से ये वैसा ही गोल एकदम बॉल जैसा बनकर तैयार हो गया है। तो इसी तरीके के रसगुल्ले आपको भी मिलेंगे अगर आप पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करेंगे जो भी मैंने इस वीडियो में बताए हैं। और अगर आपको कोई भी परेशानी होती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में सवाल पूछ सकते हैं, उनका जवाब मैं ज़रूर दूँगी। फिर से मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.